लास्ट क्लास में हम लोगों ने कैलेंडर स्टार्ट किया था, उसके बेसिक्स के बारे में देखा था, तो उसको एक बार हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। अ, सबसे पहले कैलेंडर की अगर बात करेंगे, कैलेंडर के रेस्पेक्ट में आपको पता होना चाहिए कि ऑड डे कैसे फाइंड करने होते हैं। सबसे पहले हमने सीखा था यहाँ पर कि ऑड डेज कैसे फाइंड करते हैं। तो ऑड डेज जब भी आपको फाइंड करने पड़ेंगे डेज के रेस्पेक्ट में, तो यहाँ पर जब भी नंबर ऑफ डेज को, नंबर ऑफ डेज को जब हम डिवाइड करते हैं सेवन से, तो हमें क्या मिलता है आपका, एक तो कोशेंट मिलेगा और एक रिमाइंडर मिलेगा। कोशेंट क्या रहेगा, ये रहेगा आपका number of week, number of week, और रिमाइंडर क्या रहता है आपका, ये रहते हैं आपके ऑड डे। मींस एक वीक में अगर सेवन डेज हैं, इसके अलावा जितने भी एक्स्ट्रा डेज होंगे ये सारे क्या कहलाते हैं आपके ऑड डेज कहलाते हैं। ठीक है, तो जब भी डेज के रेस्पेक्ट में आपको फाइंड करना है कि ऑड डे कितने आएंगे, तो आपको क्या फाइंड करना होता है, बेसिकली रिमाइंडर। ये सभी को क्लियर है। <clears throat> इसके बाद जब हमने ऑड डेज फाइंड करना सीखा था तो ईयर के रेस्पेक्ट में आपने ऑड डे फाइंड करना सीखा। नेक्स्ट आपका ईयर के रेस्पेक्ट में जब आपने ऑड डेज फाइंड किए थे ईयर्स के रेस्पेक्ट में, तो, अ, ईयर्स के रेस्पेक्ट में ऑड डे कैसे फाइंड करते हैं, इसके दो मेथड थे। हम ये पता कर लें कि कितने लीप ईयर हैं और कितने नॉन लीप ईयर हैं, उनके रेस्पेक्ट में जो भी ऑड डेज होंगे उनको हम काउंट कर लें। दूसरा हमारे पास एक फॉर्मूला भी था ऑड डे फाइंड करने का, x plus x by four. Formula क्या था, x plus x by four, जिससे हम लोग फाइंड करते थे ऑड डेज। तो यहाँ पर जो x है, ये x क्या है आपके नंबर ऑफ ईयर्स, x क्या है आपके नंबर ऑफ ईयर्स। और यहाँ पर इस फॉर्मूले की एक लिमिटेशन थी, ये फॉर्मूला वैलिड था कब तक, जब x की वैल्यू क्या हो, हंड्रेड से लेस हो, यानी कि नाइन्टी नाइन हो या इससे आपका कम कोई भी सेवेंटी एट्टी कोई भी वैल्यू हो सकती है। तो जब x की वैल्यू x से, अ, अ, हंड्रेड से कम होगी तब हमारा ये फॉर्मूला वैलिड था ऑड डे फाइंड करने के लिए। अब ईयर के रेस्पेक्ट में जब हमने ऑड डे फाइंड करना सीखा तो इसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़े, हमने ये देखा कि हमें अगर पता करना हो कि कौन सा ईयर लीप ईयर है और कौन सा ईयर नॉन लीप ईयर है, तो कैसे पता करते थे। आ, जब भी कोई भी ईयर किसी, आ, कोई भी नॉर्मल ईयर, अगर हम इसको बोलेंगे तो यहाँ पर हम ऐसे बोल सकते हैं कि कोई भी नॉर्मल ईयर इसको अगर हम फोर से डिवाइड करते हैं, अगर कोई भी नॉर्मल ईयर है जिसको हम फोर से डिवाइड कर रहे हैं और रिमाइंडर, अगर रिमाइंडर जीरो के इक्वल आता है तो वो क्या होता है आपका लीप ईयर। लीप ईयर कोई भी ईयर ये पता करना है कि वो लीप ईयर है नॉन लीप ईयर, तो हम लोग क्या करेंगे, उस नॉर्मल ईयर को फोर से डिवाइड कर देंगे और रिमाइंडर अगर जीरो आ रहा है तो वो क्या होगा, लीप ईयर होगा। और किसी भी अगर हम सेंचुरी की बात करते हैं, सेंचुरी की बात करेंगे तो सेंचुरी को हमें डिवाइड करना पड़ेगा किससे? 400 से। तो फोर हंड्रेड की जितनी भी मल्टीपल सेंचुरीज होंगी वो सारी क्या होती हैं आपकी? लीप ईयर के फॉर्म में आपको मिलेंगी। इसके अलावा जितनी भी आपका 400 के फॉर्म में नहीं होंगी सेंचुरीज वो सारी आपकी नॉन लीप ईयर के अंडर आ जाएँगी। तो ईयर नॉर्मल ईयर है अगर आपका फोर से डिवाइड करने पर ज़ीरो के इक्वल आ रहा है तो लीप ईयर, और ज़ीरो के इक्वल नहीं आ रहा है तो ये क्या आ जाएगा? नॉन लीप ईयर आ जाएगा। सेम इसी वे में कोई भी सेंचुरी 400 से डिवाइड की और अगर रिमाइंडर ज़ीरो आता है तो वो आपका क्या आ जाएगा? लीप ईयर की सेंचुरी हो जाएगी। और अगर ज़ीरो के इक्वल नहीं आता है तो वो क्या होगा आपका? नॉन लीप ईयर की सेंचुरी होगी। नॉन लीप ईयर की सेंचुरी। यहाँ पर हमें फोर से डिवाइड नहीं करना है, मेन आपका बस जो बात बताई गई आपको कि कोई भी सेंचुरी होगी तो उसको फोर से डिवाइड नहीं करना है, आपको फोर हंड्रेड से डिवाइड करके चेक करना है। आगे इसके जब चलते हैं तो इसके आगे हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ पहुँचे थे, जिसमें हमने ये देखा था कि किसी भी एक नॉर्मल ईयर में, किसी भी एक नॉर्मल ईयर में कितने 365 डेज होंगे, और 365 डेज को जब 7 से डिवाइड करते हैं तो हमें ऑड डे मिलते हैं कितने? वन। तो यहाँ पर वन ऑड डे हमने फाइंड आउट किया था। और जब हम बात करते हैं किसी भी एक लीप ईयर की, किसी भी एक लीप ईयर की जब हम बात करते हैं तो उसमें 366 डेज होंगे, और 366 डेज के रेस्पेक्ट में यहाँ पर जो ऑड डे आएँगे वो कितने आ जाएँगे? टू। तो यहाँ पर जो ऑड डे आएँगे वो कितने आ जाएँगे? टू ऑड डे। ठीक है, तो ये इंफॉर्मेशन कल हमने आपका क्लास में डिस्कस की थी। इसके आगे हमने सेंचुरी तक पहुँच गए थे। इसके आगे जब हम गए तो फिर नेक्स्ट आपका सेंचुरी के रेस्पेक्ट में इसको लिख लिया, लिख रहे हैं इसको, ये कल का लिखा हुआ होगा सबका। चलिए इसके आगे हमने बात की थी सेंचुरी के रेस्पेक्ट में हंड्रेड ईयर, हंड्रेड ईयर में जो ऑड डे होंगे वो टोटल कितने थे? फाइव। हाँ, फाइव ऑड डे, ये लिखना है, लिख लो इसको। हंड्रेड ईयर के रेस्पेक्ट में हमने ऑड डे फाइंड किए थे, कितने आए थे? फाइव। इसके बाद अगर हम टू हंड्रेड ईयर्स की बात करेंगे, टू हंड्रेड ईयर्स में जो ऑड डे थे वो कितने थे? Three odd day. और अगर बात करते हैं थ्री हंड्रेड ईयर्स की, तो थ्री हंड्रेड ईयर्स के रेस्पेक्ट में कितने ऑड डे थे? One odd day. बात समझ में आ रही है? और अगर 400 ईयर की बात करते हैं तो यहाँ पर 400 ईयर्स में जो ऑड डे होंगे, नंबर ऑफ ऑड डे, वो कितने आएँगे? जीरो।
कल हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया था, ठीक है। 400 ईयर्स में जो ऑड डे होंगे वो कितने आएंगे? जीरो। अब 400 के मल्टीपल जितने भी ईयर्स होंगे, जैसे आपका 400 के मल्टीपल में आगे क्या आएगा? 800, 800 ईयर्स, आगे 1200 ईयर्स, इसके आगे 1600 ईयर्स, और जितने भी आपके 400 के मल्टीपल होंगे इन सारे ईयर्स में आपके जो ऑड डे आएंगे वो कितने आएंगे? Zero odd day. सबसे पहले इस बात को क्लियर करना जरूरी है कि ये जो 100 ईयर्स हैं ये किसी एक पर्टिकुलर ईयर की बात नहीं हो रही है, ये एक ड्यूरेशन है जो जीरो से स्टार्ट हुआ है और 100 तक गया है। ये ड्यूरेशन जीरो से 200 ईयर का है, जीरो से 300 ईयर का ड्यूरेशन, और ये जीरो से 400 ईयर का ड्यूरेशन, और आगे भी जो ड्यूरेशन है ये आपका जीरो से ही स्टार्ट होगा। और उनके रेस्पेक्ट में आपने ऑड डे फाइंड किए हैं, 100 में आपके 5, 200 में 3, 300 में 1 और 400 में कितने हो जाएंगे? जीरो ऑड डे, ठीक है। अब इस बेसिक इंफॉर्मेशन पे बेस्ड आपका एक क्वेश्चन है, उसका आपको आंसर करना है। बहुत ही कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है। जैसे एग्जांपल के लिए आपको गिवन है टोटल 400 ईयर्स, आपको बताना है 400 ईयर्स में कितने आपके लीप ईयर होंगे, कितने लीप ईयर होंगे। ये आपका क्वेश्चन आपका गिवन है। क्या इसमें आंसर आप बता सकते हैं इसका? 400 ईयर्स में कितने लीप ईयर होंगे? एक आंसर 97 आ रहा है, और बताइए किसी का आंसर। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। इसके ऑप्शन कुछ इस तरह से गिवन है, 97, 98, 99 और 100। हाँ, अब जैसे देखो, अब इन्होंने ये बताया कि जैसे आ, जब हम 400 ईयर की बात करेंगे तो ये फर्स्ट फर्स्ट 100 ईयर है, आगे इसमें सेकंड 100 ईयर, इसके आगे थर्ड 100 ईयर और लास्ट में आपका नेक्स्ट आपके 400 ईयर। फर्स्ट 100 ईयर में टोटल कितने लीप ईयर हो सकते थे? अगर हम 4 से डिवाइड करते 25 हो सकते थे, लेकिन एक ईयर कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि 100 बाई ईयर तो आपका क्या है, नॉन लीप ईयर, क्योंकि ये सेंचुरी ऐसी है जो कि 400 से डिविजिबल नहीं है। ऐसे ही सेकंड 100 में भी आपका सेम केस होगा, 25 माइनस का 1, ठीक है। 300 में यहाँ पर 25 माइनस का 1, आगे चलेंगे तो ये जो लास्ट के 100 ईयर हैं इसमें आपके टोटल 25 लीप ईयर आपके होंगे, लेकिन 400 वाला ईयर वो भी आपका लीप ईयर है, तो यहां पर हमें 1 माइनस करने की जरूरत नहीं है। यहां पर टोटल कितने आएंगे, 25। इन सबको ऐड कर देंगे तो 24, 24, 24, 72 और 25 कितना आएगा, 97 लीप ईयर। ये इसका आंसर हो जाएगा आपका 97 लीप ईयर। ये सभी के समझ में आ रहा है?
फिर से समझ लो एक बार इसको, इसी डेटा पर बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान से सुनो इसको। फोर हंड्रेड ईयर की यहाँ पर बात कर रहे हैं तो फर्स्ट हंड्रेड ईयर में कितने आपके लीप ईयर होंगे? सबसे पहले हमने ये काउंट किया, फोर से डिवाइड किया हंड्रेड को ट्वेंटी फाइव आया, लेकिन हंड्रेड बाई ईयर क्या है, फोर हंड्रेड का मल्टीपल ना होने की वजह से ये नॉन लीप ईयर में आ जाएगा, तो वन लीप ईयर यहाँ पर कम हो गया, तो twenty five minus one. Same case second hundred आपका ईयर में होगा टू हंड्रेड ईयर के लिए, थ्री हंड्रेड के लिए भी आपका सेम है, लेकिन फोर हंड्रेड ईयर पे जब जाएंगे तो यहाँ पर जो फोर हंड्रेड वा ईयर है, जो सेंचुरी वाला ईयर है, वो क्या होगा आपका लीप ईयर होगा, तो इसीलिए यहाँ पर हमें वन माइनस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इन सबको ऐड कर दिया तो आंसर कितना आ गया, नाइनटी सेवन। सभी को क्लियर है ये आंसर है? एक बार फिर से देखो, फर्स्ट हंड्रेड में ट्वेंटी फाइव लीप ईयर हो सकते थे, वन ईयर माइनस करना पड़ा क्योंकि हंड्रेड बाई ईयर लीप ईयर नहीं है। यहाँ पर सेम यही केस आपका two hundred by year leap year नहीं होगा, three hundred by year leap year नहीं होगा, लेकिन फोर हंड्रेड आपका जब थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड की तरफ जाएंगे तो नेक्स्ट हंड्रेड ईयर में आपका जो फोर हंड्रेड वाली सेंचुरी है वो आपका लीप ईयर में कंसीडर कर ली जाएगी, तो यहाँ पर हमें वन माइनस करने की जरूरत नहीं है। तो इसमें जो आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, सबको ऐड करने पर नाइन्टी सेवन, तो इसका फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा। सबको क्लियर समझ में आ रहा है ये? अब इसके बाद चलते हैं आपका नेक्स्ट इसके टाइप नंबर फर्स्ट की तरफ। आगे बढ़े, इसके हेडिंग डालना है type number first. Type number first क्या रहेगा कैलेंडर में, पहले इसको देख लेते हैं। टाइप नंबर फर्स्ट में आपको एक डेट गिवन होगी, यहां पर आपको एक डेट गिवन होगी और उस डेट पर आपको क्या फाइंड करना होता है, डे फाइंड करना होता है। एक रैंडम कोई भी आपका डेट दे दी जाएगी कैलेंडर के अकॉर्डिंग और उस डेट पर क्या फाइंड करना है, डे। अब ये जो डे फाइंड करना है ये क्या होगा आपका एक्चुअल डे होगा। ये क्या होगा, एक्चुअल डे, जो कि आपका कैलेंडर के हिसाब से होगा। कैलेंडर में आप जो भी डे फाइंड करेंगे वहां पर आपको सेम वही डे मिलेगा, ठीक है। तो ये डेट गिवन है, इस डेट पर हमें डे फाइंड करना है। तो आ, कोई भी डेट आपका दी जा सकती है, इसमें एग्जाम्पल के लिए हम आज की ही डेट ले लेते हैं क्योंकि आज की जो डेट है वो हमें पता है कि कितनी है, एटीन अप्रैल, ठीक है। एटीन अप्रैल को हमें डे बताना है क्योंकि आज के दिन हमें पता है कि आज के जो दिन है, आज कौन सा दिन है, थर्सडे। तो हम जब इसको सॉल्व करेंगे तो फाइनल में आंसर में आपका थर्सडे आना चाहिए, ठीक है। तो सबसे इसके आसान मेथड की तरफ चलते हैं हम लोग। आपका कोई आ, कोई इसका ट्रिकी या फिर कोई ऐसा मेथड नहीं देखेंगे जो आपको समझना टफ हो। एटीन अप्रैल जो आपका ईयर रहेगा वो कौन सा है, टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर। इस पर हमें बताना है कि कौन सा डे होगा। सबसे पहले जो भी आपकी डेट गिवन होगी उस डेट के रेस्पेक्ट में क्या आप ये फाइंड कर सकते हैं कि कंप्लीटेड ईयर कितने हैं, कंप्लीटेड ईयर।
और इस डेट के रेस्पेक्ट में रनिंग ईयर हम देख लेंगे, रनिंग ईयर। अब 18 अप्रैल 2024 तक अगर पहुंचना है तो आप 2023 ईयर कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है, 2020 ईयर कंप्लीट कर चुके हैं। अब 2023 ईयर के रेस्पेक्ट में अगर आपको ये फाइंड करना है कि ऑड डे कैसे यहां पर आएंगे, तो यहां पर 2023 के रेस्पेक्ट में जब आप चलोगे तो इसको क्या लिखोगे, 2000 प्लस 23। 2000 में ऑड डे कितने होंगे आपके, जीरो, क्योंकि ये 400 का मल्टीपल है। आपको जैसे पिछले स्लाइड में बताया था कि 400 के मल्टीपल जितने भी आपके ईयर्स होंगे उसमें ऑड डे कितने आएंगे, जीरो। तो 2000 ईयर में कितने, जीरो ऑड डे। अब 23 ईयर्स है, इसके लिए हम x plus x by four वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं क्योंकि वो, अ, 100 से कम ईयर्स के लिए वैलिड था। तो यहां पर इसको हम क्या लिखेंगे, 23 प्लस 23 अपॉन में 4, इनको क्या करना है, ऐड कर देना है। अब ये 23 आ गया और 23 को जब 4 से डिवाइड करेंगे तो 5.75 समथिंग आएगा। तो, अ, कोई भी आपका ईयर होगा या फिर ऑड डे होगा, कभी भी वो पॉइंट में नहीं होता, डेसिमल वैल्यू में नहीं होगा। तो यहाँ पर पॉइंट के बाद वाली वैल्यू हम नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो ये कितना बचेगा, 23 प्लस ये कितना आ गया, 5, 28। 28 को जब 7 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर कितना रिमाइंडर बचेगा, 0 ऑड डे। तो 2023 ईयर के रेस्पेक्ट में ऑड डे कितने आ गए, 0। अब आपको कहां तक जाना है, 18 अप्रैल 2024 तक जाना है। 18 अप्रैल 2024 तक जाने के लिए आपको पहले, अ, जनवरी क्रॉस करना पड़ेगा, फेब क्रॉस करना पड़ेगा, मार्च, फिर अप्रैल पे पहुंचेंगे। तो सबसे पहले जनवरी के रेस्पेक्ट में अगर आप देखेंगे तो 31 डेज होंगे जनवरी में। तो जनवरी में ऑड डे कितने आ जाएंगे आपके, 3, क्योंकि, अ, 31 को अगर 7 से डिवाइड करेंगे कितना रिमाइंडर बचेगा, 3। इसके बाद चलते हैं फेब की तरफ। फेब में ऑड डे कितने आ जाएंगे, क्योंकि ये लीप ईयर है तो 29 डे होंगे। लीप ईयर कैसे पता लगेगा, 2024 4 से डिवाइड हो जाता है, तो ये लीप ईयर है। लीप ईयर में फेब कितने डेज का होता है, 29 डेज का, तो यहाँ पर फेब में ऑड डे आ जाएंगे 1। इसके बाद हम चलेंगे मार्च की तरफ। मार्च में कितने आ जाएंगे आपके, 3। और अप्रैल, अप्रैल में कहाँ तक जाना है आपको, 18 तक। 18 को, अ, डायरेक्ट भी लिख सकते हैं 18, और कैलकुलेशन आसान बनाने के लिए हम क्या करते हैं, 18 को यहीं पर 7 से डिवाइड कर देंगे। रिमाइंडर कितना बचेगा, 4, तो यहां पर सीधे 4 लिख लो, ठीक है। अब देखो, अ, 3 और 4 7, ये तो आपका कट जाएगा 7 से, तो यहां पर क्या बच जाएगा, 3 और 1 कितना आ गया यहां पर, 4 ऑड डे। 4 और 0 का सम कितना आ जाएगा टोटल आपका, 4 ऑड डे। तो फाइनली हमें क्या करना है, जो भी डेट गिवन होगी उस डेट के रेस्पेक्ट में हमें ऑड डे फाइंड करने हैं। जब भी हम ऑड डे फाइंड करते हैं, जब भी हम ऑड डे फाइंड करते हैं तो उन ऑड डे के रेस्पेक्ट में डे डिफाइन किए गए हैं, ठीक है। उन ऑड डे के रेस्पेक्ट में डे डिफाइन किए गए हैं। कैसे डिफाइन किए गए हैं, जैसे अगर ऑड डे अगर आपके 0 आते हैं तो 0 पे हमने रखा गया है किसको, संडे को। अगर 1 आते हैं तो 1 पे किसको रखा है, मंडे को। 2 आते हैं तो 2 पर रखा है ट्यूसडे को, 3 पर वेडनेसडे, अ, 4 पर, अ, थर्सडे, फाइव पर फ्राइडे और सिक्स पर सैटरडे, ठीक है। तो ऑड डे जो आपको कल क्लास में बताया गया था, जो नंबर ऑफ ऑड डे होंगे वो जीरो से सिक्स तक वेरी करते हैं। तो जीरो से सिक्स तक वेरी करेंगे और सारे ऑड डे पे हमने एक डे डिफाइन किया है। जीरो पे किसको माना है? संडे। कैलेंडर जो है वो हमारा इसी के अकॉर्डिंग डिजाइन किया गया है, ऐसे पता लगता है कि किस डेट पर कौन सा डे होगा। तो जीरो पर संडे, वन पर मंडे, ऐसे आपका टोटल का सिक्स पर आपका क्या आएगा? सैटरडे। यहाँ पर जो ऑड डे आए वो कितने आए हैं? फोर। और फोर पर कौन सा डे आएगा आपका? थर्सडे। फोर पर थर्सडे। तो आज का दिन कौन सा है आपका? थर्सडे का। तो जिसका जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा आपका? थर्सडे। ये सभी के समझ में आ रहा है।
सर थ्री और फोर क्या आपने किया मार्च और अप्रैल वाला?
जैसे ये थ्री और फोर सेवन है, सेवन को अगर हम सेवन से डिवाइड करेंगे तो जीरो आएगा रिमाइंडर। तो हमने इसको यहाँ पर ही इसको फिनिश कर लिया ताकि आगे कैलकुलेशन में वो ऐड ना करना पड़े, ठीक है। आगे थ्री और वन फोर बच गया था तो फोर और ये जीरो उसका सम फोर आ गया, और फोर के रेस्पेक्ट में आपका डे कौन सा आ जाएगा? थर्सडे। इसको पहले नोट कर लीजिए, फिर इसके जैसा एक एग्जाम्पल और करते हैं। नेक्स्ट टू क्वेश्चन है, इनको सॉल्व करने की कोशिश करो एक बार। देखो आंसर क्या आ रहा है पीछे सभी लोग, आ, जो भी आंसर आ रहे हैं दोनों आ, आगे जब इनको सॉल्व कराया जाएगा तो उनको चेक कर लेना कि सही है कि गलत है। आ, सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसमें फर्स्ट वाले क्वेश्चन में 18 मार्च 1992 के रेस्पेक्ट में आपको पहले क्या पता करना है? कंप्लीटेड ईयर और रनिंग ईयर। कंप्लीटेड ईयर और रनिंग ईयर की अगर हम बात करते हैं तो कितने ईयर कंप्लीट हो चुके हैं? 1991। और रनिंग ईयर में कहां तक जाना है? 18 मार्च 1992 तक, ठीक है। सबसे पहले 1991 के रेस्पेक्ट में इसको जब हम स्प्लिट करेंगे तो इससे पहले जस्ट 400 का मल्टीपल कौन सा आएगा? 1600 प्लस 300 और प्लस 91। इसको स्प्लिट कर लिया। कैसे स्प्लिट किया? 400 के मल्टीपल की फॉर्म में, क्योंकि हमें ये पता है कि 1600 में ऑड डे कितने होते हैं और 300 में ऑड डे कितने होते हैं। 1600 के रेस्पेक्ट में ऑड डे आते हैं 0, 300 के रेस्पेक्ट में ऑड डे आता है 1, और 91 के रेस्पेक्ट में 91 प्लस 91 अपॉन 4 ऐड कर दो सबको, तो ये कितना आ जाएगा? 92 प्लस 22 कितना आ गया? 114 को 7 से डिवाइड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पर? 2 ऑड डे। तो ये आपका 2 ऑड डे आ गया यहाँ पर। कंप्लीटेड ईयर के रेस्पेक्ट में ऑड डे कितने आ गए? 2। यहां तक सभी के समझ में आ गया? यहां तक
सर वेडनेसडे आ रहा है।
अभी ये 2 आ रहा है, ठीक है। अब इसके बाद जो रनिंग ईयर है उसके रेस्पेक्ट में ऑड डे और फाइंड करने हैं, दोनों को फिर ऐड कर देना है। सबसे पहले कंप्लीटेड ईयर के रेस्पेक्ट में पता किया। इसके बाद अगर हम रनिंग ईयर की तरफ चलते हैं तो यहां पर रनिंग ईयर के रेस्पेक्ट में पहले आपने जनवरी क्रॉस किया, कितने ऑड डे थे? 3।
फेब क्योंकि 1992 क्या है आपका लीप ईयर, 1992 फोर से डिविजिबल है तो ये लीप ईयर है, तो इसके रेस्पेक्ट में फेब 29 डेज का होगा जिसमें ऑड डे कितने आएंगे वन, सेवन से डिवाइड कर देना नंबर ऑफ डेज को, ऑड डे पता लग जाएंगे। इसके बाद मार्च में कहां तक जाना है, 18 तक। 18 डायरेक्ट भी लिख सकते हो या 18 को 7 से डिवाइड करके यहां पर, अ, रिमाइंडर लिख दो 4। अब ये 4 और 3 7 ये कैंसिल हो जाएगा 7 से, क्या बचेगा यहां पर 1 ऑड डे। 1 और 2 का सम कितना आएगा आपका 3 ऑड डे, और 3 पर कौन सा डे आ जाएगा आपका वेडनेसडे। तो 3 पर कौन सा डे आ गया वेडनेसडे, हमने देखा था पिछले वाली स्लाइड में 3 पर क्या रहेगा वेडनेसडे। अब इसी फॉर्म में आपको नेक्स्ट वाले क्वेश्चन को भी सॉल्व करना है, तो इसको एक बार कोशिश करिए सॉल्व करने की। चलिए देख लेते हैं इसको, ठीक है, इसके सॉल्यूशन पर आते हैं। इसमें 19 मई 2034 तक हमें जाना है। 19 मई 2034 के रेस्पेक्ट में सबसे पहले ये पता करना पड़ेगा कि कंप्लीटेड ईयर कितने हैं, और कंप्लीटेड ईयर पता लग गए तो रनिंग ईयर के रेस्पेक्ट में भी आगे आपको कैलकुलेशन करनी है और डिफाइन करने हैं। कंप्लीटेड ईयर कितने हैं 2033, और रनिंग ईयर में कहां तक जाना है आपको 19 मई, अ, 2034 तक। सबसे पहले कंप्लीटेड ईयर के रेस्पेक्ट में ऑड डिफाइन करते हैं। क्या लिखेंगे इसको 2000 प्लस 33। 2000 में कितने ऑड डे होते हैं आपके 0, और 33 ईयर के रेस्पेक्ट में ऑड डे कैसे आएंगे x plus x by four. Thirty three upon four, uh, four को हम डायरेक्ट 8 लिख दें, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। 33 अपॉन 4 को अगर 8 लिख दिया डायरेक्ट कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्योंकि पॉइंट वाले नंबर हमने नेग्लेक्ट कर दिए। ये कितना आ गया ऐड होने पर 41, 41 को 7 से डिवाइड किया तो ये कितना आ गया आपका 6 ऑड डे। तो ये कंप्लीटेड ईयर के रेस्पेक्ट में हमने ऑड डे फाइंड किए, कितने आ गए आपके 6। अब रनिंग ईयर पर आते हैं। रनिंग, अ, रनिंग ईयर पर पहुंचने के लिए पहले आपने, अ, कुछ मंथ कंप्लीट किए। मंथ में कौन सा मंथ था आपका जैन था। जैन में आपके कितने हो जाएंगे 3 ऑड डे। फैब में कितने आपके 0, क्योंकि फैब, अ, नॉन लीप ईयर है। नॉन लीप ईयर में फैब 28 डेज का होगा यानी कि 0 ऑड डे। इसके बाद हम मार्च पर गए, अप्रैल और मई में कहां तक जाना है 19 पर। 19 को आप डायरेक्ट कितना लिख दोगे 5 भी लिख सकते हो क्योंकि रिमाइंडर आपको लिखना होता है यहां पर। अब इसमें देखो क्या कैंसिल हो सकता है, 5 और 2 7 कैंसिल हो गया, 3 और 3 आपका ये कितना आ जाएगा 6 ऑड डे। दोनों का सम कर दिया, 6 और 6 कितना आ गया 12। कभी भी ऑड डे 12 तो नहीं हो सकते, तो इसको फिर क्या करना है 7 से डिवाइड कर देना है। 7 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा 5 ऑड डे, और 5 पर कौन सा डे आता है आपका फ्राइडे, फ्राइडे। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है फ्राइडे। ये सभी के समझ में आ गया।
ये ये मई 19 डेज में तक पहुँचना था, 19 को या आप 19 भी लिख सकते हैं और अदरवाइज 7 से डिवाइड करके 5 जो रिमाइंडर आएगा उसको लिख दो, क्योंकि यहाँ पर हम रिमाइंडर ही तो कैलकुलेट कर रहे हैं। ऑड डेज बेसिकली होता क्या है, रिमाइंडर। तो यहाँ पर 19 को आप 19 भी लिख सकते हो या तो 7 से डिवाइड करके डायरेक्ट रिमाइंडर लिख दो, कैलकुलेशन थोड़ी आसान हो जाएगी आपकी। ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिए। फिर इसके आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, इसमें फर्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फर्स्ट वाले क्वेश्चन में 13 अप्रैल 1919 को पता करना था कौन सा डे है। आ, सबसे पहले यहाँ पर कंप्लीटेड ईयर और रनिंग ईयर के रेस्पेक्ट में हम पता करेंगे। आ, अगर हम बात करते हैं कंप्लीटेड ईयर की तो कितने ईयर कंप्लीट हो चुके हैं, 1918। 1918 के रेस्पेक्ट में ऑड डे फाइंड करने हैं तो कैसे फाइंड करेंगे, 1600 प्लस 300 प्लस 18, 1600 300 18। ध्यान से सुनो, आ, ये आपका आ, किया होगा आपने। 1600 में ऑड डे कितने होंगे, 0, 300 में 1 और 18 में 18 प्लस 18 अपॉन 4 को हम डायरेक्ट 4 लिख दें, पॉइंट के बाद वाला नंबर नेग्लेक्ट कर देना, डेसिमल वैल्यू जो होगी ऐड कर दो। 19 और 4 23, 23 को 7 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 2 ऑड डे। 19 18 तक जो ऑड डे आएँगे वो कितने आएँगे, 2।
सर ये सोलह सौ कैसे आया था ये?
ये, ये आपको जो भी कंप्लीटेड ईयर होंगे उससे जस्ट पहले 400 का मल्टीपल कौन सा आएगा उसको लिखना है।
ये सही आ रहा है।
ठीक है, तो 1918 से पहले 400 का मल्टीपल क्या आएगा, 1600,
सर 2001 होता तो 2000 आ जाता।
हाँ 2000 प्लस वन होता। ठीक है, अब रनिंग ईयर के रेस्पेक्ट में देख लेते हैं। रनिंग ईयर के रनिंग ईयर के रेस्पेक्ट में आपको क्या गिवन है, इस पे आते हैं। इसमें 13 अप्रैल 1990 तक जाना था, तो पहले आपने जनवरी कंप्लीट किया, जनवरी में ऑड डे कितने थे आपके, 3। फेब में कितने होंगे आपके, 0, क्योंकि नॉन लीप ईयर है। मार्च में 3, अप्रैल में 13 को आप 6 भी लिख सकते हैं डायरेक्ट, या 13 लिख दो तब भी आंसर सही आएगा। अब इनमें 6 और 6 कितना आएगा, 12। 12 को जब आपने 7 से डिवाइड किया तो कितना आ गया यहाँ पर, 5 ऑड डे, और 5 और 2 का सम कितना आ जाएगा यहाँ पर, 7 ऑड डे, और 7 को 7 से डिवाइड किया तो कितना आ गया, 0 ऑड डे, और 0 रिमाइंडर लिखना होगा। 13 अप्रैल को देख लो दोबारा से, देखो पीछे सुनो ध्यान से। सबसे पहले जनवरी क्रॉस हुआ तो 3 ऑड डे, फेब में आपके 0 आ गए क्योंकि आपका नॉन लीप ईयर है। इसके बाद मार्च अप्रैल में आपने 6 लिखा, क्यों? क्योंकि 13 को 7 से डिवाइड करोगे तो 6 रिमाइंडर आएगा। 13 लिख दोगे तब भी आपका सेम आंसर आएगा। दोनों भी 13 लिखना चाह रहे हो 13 लिख दो, अदरवाइज आप रिमाइंडर लिख दो आपका डिवाइड करके, क्योंकि ऑड डे बेसिकली होते क्या है हमारे, रिमाइंडर ही तो होते हैं।
ट्वेल्व था, इन दो सबका सम ट्वेल्व, सेवन से डिवाइड किया, रिमाइंडर आया फाइव, फाइव ऑड डे। फाइव और टू का सम कितना आ गया? सेवन। सेवन ऑड डे कभी होते नहीं है, जीरो से सिक्स तक वेरी करते हैं, तो सेवन से डिवाइड कर दिया, कितना आ गया? जीरो ऑड डे। तो जीरो पर कौन सा डे आ जाएगा?
Sir I don't understand Three के बाद क्या हो गया?
Sunday. कौन सा?
सर ये बारह कैसे आ गया?
ये सबको ऐड कर दिया, ट्वेल्व सेवन से डिवाइड किया तो आपका फाइव ऑड डे आ गए।
अच्छा प्लस हो गया, ठीक है। तो संडे क्यों आ गया फिर?
फाइव और टू का सम करना पड़ेगा ना, ये कंप्लीटेड ईयर के रेस्पेक्ट में भी तो आपने ऑड डे फाइंड किए थे।
सर यहाँ पे थ्री हंड्रेड वाला कैसे आया? सिक्सटीन हंड्रेड तो पता चल गया, थ्री हंड्रेड कहाँ से आया?
सिक्सटीन हंड्रेड और थ्री हंड्रेड का सम नाइनटीन हंड्रेड होता है, आपको नाइनटीन एटीन तक पहुँचना था, तो सिक्सटीन हंड्रेड, थ्री हंड्रेड और एटीन स्प्लिट किया इसको, ठीक है।
आ रहा है दूसरे का पाँच और डे
हाँ, सेकंड वाले का फ्राइडे आएगा। ये वाला सभी के समझ में आ गया। तो जीरो ऑड डे पर क्या आ जाएगा? संडे। अब इसके सेकंड वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं।
सर ये थ्री हंड्रेड डेज में एक और डे कैसे
ये आ, आपको लिखाया गया था स्टार्टिंग में कि सेंचुरी के रेस्पेक्ट में ऑड डे कैसे आएँगे। जैसे हंड्रेड ईयर के लिए फाइव ऑड डे, टू हंड्रेड के लिए थ्री ऑड डे, थ्री हंड्रेड में वन और फोर हंड्रेड में जीरो। तो थ्री हंड्रेड में आपके वन ऑड डे थे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए अगर हम कंप्लीटेड ईयर की बात करेंगे तो कितने ईयर कंप्लीट हो चुके हैं? नाइनटीन फोर्टी सिक्स, नाइनटीन फोर्टी सिक्स। और रनिंग ईयर में कहां तक जाना है आपको? फिफ्टीन अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन तक। तो सबसे पहले कंप्लीटेड ईयर के रेस्पेक्ट में ऑड डे फाइंड करते हैं। कैसे लिखेंगे इसको? सिक्सटीन हंड्रेड प्लस थ्री हंड्रेड और प्लस फोर्टी सिक्स। सिक्सटीन हंड्रेड में जीरो ऑड डे, थ्री हंड्रेड में वन और फोर्टी सिक्स में forty six plus forty six upon four कितना आएगा? इलेवन। डायरेक्ट लिख दिया इलेवन, कोई दिक्कत तो नहीं है। फोर्टी सिक्स को जब फोर से डिवाइड करेंगे तो इलेवन, ठीक है, और पॉइंट के बाद वाला नंबर नेग्लेक्ट कर दिया। इनको ऐड कर लो, फोर्टी सेवन और इलेवन कितना आएगा? फिफ्टी एट को जब सेवन से डिवाइड किया तो कितना आ गया? टू ऑड डे। तो ये कंप्लीटेड ईयर के रेस्पेक्ट में टू ऑड डे आपको मिल गए, ठीक है। अब रनिंग ईयर की बात कर लेते हैं। रनिंग ईयर के लिए आपको फाइंड करना है, फिफ्टीन अगस्त तक जाना है, तो पहले आप जनवरी क्रॉस करेंगे। जनवरी में कितने आपके? Three. Feb non leap year है तो जीरो, मार्च में थ्री, अप्रैल में टू, मई में थ्री, मई के बाद आपका जून में आपके टू आ जाएँगे और जुलाई में थ्री, अगस्त में आप फिफ्टीन लिख दो डायरेक्ट, या तो आप इसमें एक लिख सकते हो उसको, रिमाइंडर जो आएगा। फिफ्टीन डायरेक्ट लिख दो या वन लिख दो, आंसर दोनों सेम आएगा। अब देखो इसमें थ्री और थ्री सिक्स और वन सेवन, ये सेवन से डिवाइड हो जाएँगे तो जीरो रिमाइंडर आएगा, तो इनको हटा देते हैं। आगे थ्री और टू फाइव और टू सेवन, इसको सेवन से डिवाइड करेंगे जीरो रिमाइंडर आएगा, इसको भी हटा दिया। फाइनली क्या बचा आपके पास में? थ्री, यहां पर थ्री ऑड डे, थ्री और टू का सम कितना आएगा?
फाइव ऑड डे और फाइव पर कौन सा डे होता है? फ्राइडे। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या आ जाएगा? फ्राइडे। ये सभी के समझ में आ गया, ठीक है? तो लिख लीजिए इसको। सबसे पहले इसके फ़र्स्ट वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं। फ़र्स्ट वाले क्वेश्चन में आपको ये गिवन है कि twenty three Feb two three zero two को कौन सा डे होगा। तो सबसे पहले इसमें हम क्या पता करेंगे? कंप्लीटेड ईयर और रनिंग ईयर। ध्यान से सुनो, कंप्लीटेड ईयर इससे एक कम होगा, तो कितने ईयर कंप्लीट हो चुके हैं? टू थ्री ज़ीरो वन। और रनिंग ईयर में कहां तक जाना है आपको? ट्वेंटी थ्री फेब टू थ्री ज़ीरो two तक चलना है। आ, सबसे पहले कंप्लीटेड ईयर के रेस्पेक्ट में इसको स्प्लिट करते हैं, तो यहां पर कितना आएगा? टू थाउज़ेंड प्लस थ्री हंड्रेड और प्लस वन। टू थाउज़ेंड ईयर में ऑड डे कितने आएंगे? जीरो। थ्री हंड्रेड ईयर में ऑड डे कितने आएंगे यहां पर? वन। और वन के रेस्पेक्ट में one plus one upon four, ठीक है। यहां पर कई लोग one plus one upon seven कर रहे हैं, ये x plus x upon four वाला फॉर्मूला है। अब ये देखो वन और वन कितना आएगा? टू, और वन को फोर से डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट समथिंग कुछ, तो इसके बाद वाली जो डिजिट होंगी पॉइंट के बाद वाली वो नेग्लेक्ट कर देंगे, तो ये कितना आएगा? Two plus zero equal to two odd day, two odd day. आगे ट्वेंटी थ्री फेब तक जाने के लिए हमें जनवरी क्रॉस करना पड़ा। जनवरी में कितने ऑड डे होंगे आपके? थ्री। फेब में ट्वेंटी थ्री तक जाना है तो ट्वेंटी थ्री लिख दो, या तो आप सेवन से डिवाइड करके डायरेक्ट इसको टू लिख दो। थ्री और टू कितना आएगा आपका? Five odd day. Five और टू का सम कितना आएगा? Seven odd day. सेवन को सेवन से डिवाइड किया तो जीरो ऑड डे, और जीरो पर कौन सा डे आएगा? संडे। तो इसमें फर्स्ट वाले क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा? संडे। ये सभी के समझ में आ गया, ठीक है। इसके बाद सेकंड वाले क्वेश्चन को चेक कर लो, आपका आंसर सही है कि गलत है। सेकंड वाले क्वेश्चन पर चलते हैं इसके बाद। चलिए इसके सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकंड वाले क्वेश्चन में 11 जुलाई 2032 तक जाना है। सबसे पहले यहां पर कंप्लीटेड ईयर की बात करेंगे और उसके बाद फिर रनिंग ईयर की बात करेंगे। कंप्लीटेड ईयर की अगर हम बात करते हैं तो कितने ईयर कंप्लीट हो चुके हैं? 2031। इसके रेस्पेक्ट में अगर हम इसको स्प्लिट करते हैं जब, तो कितना आएगा? 2000 प्लस 31। 2000 में कितने आपके ऑड डे होंगे? जीरो। 31 में कितने होंगे? 31 प्लस 31 अपॉन फोर कितना आएगा? सेवन। ऐड कर दो तो ये कितना आएगा? 38। सेवन से डिवाइड किया तो थ्री ऑड डे। तो सबसे पहले कंप्लीटेड ईयर के रेस्पेक्ट में आपने ऑड डे फाइंड किए होंगे, कितने लोगों के सही थे three odd day completed year के रेस्पेक्ट में। अब रनिंग ईयर पे चलते हैं। रनिंग ईयर में आपको कहां तक जाना है? 11 ऑफ जुलाई 2032 तक। तो सबसे पहले इसमें ये देखेंगे कि 11 जुलाई के लिए आपने पहले जनवरी क्रॉस किया, जैन में आपके कितने ऑड डे होंगे? थ्री। फेब, क्योंकि 2032 क्या है? लीप ईयर, और लीप ईयर के रेस्पेक्ट में फेब 29 डेज का होगा, तो यहाँ पर ऑड डे कितने आएँगे? वन। ये ध्यान रखना है कि ईयर लीप ईयर है या नॉर्मल ईयर है, उसके रेस्पेक्ट में फेब के ऑड डे रखने हैं आपको। इसके बाद मार्च, अप्रैल, मई, फिर जून और जुलाई में 11 तक जाना है। 11 को 7 से डिवाइड करेंगे, डायरेक्ट 4 भी लिख सकते हैं इसमें। अब देखो क्या कैंसिल हो रहा है, थ्री थ्री सिक्स और वन सेवन, ये सेवन से कैंसिल हो जाएगा, जीरो रिमाइंडर। इसके बाद थ्री और टू फाइव और टू सेवन, ये भी आपका सेवन से कैंसिल हो गया। और फाइनली आपके पास क्या बचा, फोर ऑड डे। फोर और थ्री का सम कितना आएगा, सेवन, और सेवन को सेवन से डिवाइड किया तो यहाँ पर जीरो ऑड डे, और जीरो पर कौन सा डे आएगा, संडे। तो कोइंसिडेंटली इस वाले क्वेश्चन का आंसर भी क्या आ रहा है, संडे।
आप सैटरडे क्यों बोल रहे थे?
अब सब लोगों का आंसर आ रहा था, वो पता नहीं सही कि गलत था। हाँ हाँ बताओ,
ईरान का
ये समझ में आया?
हाँ वो थर्टी वन है ठीक है जो उसके अंदर लगाया x plus x divided four वाला फॉर्मूला लगाया उससे सेवन रिमाइंडर हटाएगा वो आएगा ना उसका तो ऊपर वाला आएगा।
इसको थर्टी वन को जब फोर से डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट हमें लेना है, क्वोशेंट कितना आएगा, फोर सेवन, फोर सेवन या ट्वेंटी एट। तो ये, हाँ, जब फोर से डिवाइड करेंगे क्वोशेंट लेते हैं, सेवन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर लेते हैं।
फिर क्वेश्चन लेते हैं।
ये ध्यान रखना है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये जो कितना आ गया आपका, ये सेवन आ गया, thirty one seven thirty eight, seven से डिवाइड किया तो यहाँ पर कितना आ गया, थ्री ऑड डे। रिमाइंडर
चार तो आएगा वो तीन दिया है।
कहाँ पर चार, इधर, चलो इधर देख लेते ना।
वो काट रहा उसको।
ये वाला समझ में आ गया, ये वाला साइड समझ में आ गया। अब इसके रनिंग ईयर की बात करें तो 11 जुलाई तक जाने के लिए जनवरी आपके थ्री ऑड डे, फेब में वन क्योंकि लीप ईयर है, मार्च, अप्रैल, मई, जून और जुलाई में कहां तक जाएंगे, फोर पर। जुलाई में आपके 11 डे थे, 11 को सेवन से डिवाइड किया, कितना रिमाइंडर आया, फोर। अब इसमें देखो थ्री थ्री सिक्स और वन सेवन, ये सेवन से सेवन कट जाएगा। आगे चलेंगे तो टू थ्री और टू फाइव और टू सेवन, ये सेवन से आपका कट जाएगा, रिमाइंडर जीरो आएगा, लास्ट में फाइनली बचेगा फोर। फोर और थ्री का सम सेवन को सेवन से डिवाइड किया जीरो। तो कोइंसिडेंटली दोनों क्वेश्चन के आंसर संडे में ही मिलेंगे। तो ये टाइप नंबर फर्स्ट है जो यहाँ पर आपका कंप्लीट होता है। आगे चलते हैं टाइप नंबर टू की तरफ। इसमें स्टार्ट करेंगे type number two. Type number first में एक्चुअल जो आपको एक डेट गिवन होती थी, डेट पर हमें एक्चुअल डे फाइंड करना होता था। टाइप नंबर टू में क्या डिफरेंस रहेगा टाइप नंबर वन के रेस्पेक्ट में, ये सबसे पहले समझना जरूरी है। टाइप नंबर टू में आपको पहले एक डेट गिवन होगी, आपको एक डेट गिवन होगी और इस डेट पर आपको क्या गिवन होगा, एक डे। इस डेट पर आपको एक डे गिवन होगा।
ठीक है? एक डेट गिवन है और उस डेट पर डे गिवन है, और ये जो आपका गिवन है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? रेफरेंस। रेफरेंस। अब इस रेफरेंस के रेस्पेक्ट में किसी दूसरी डेट पर, इस रेफरेंस के रेस्पेक्ट में किसी दूसरी डेट पर हमें क्या फाइंड करना होता है? डे फाइंड करना होता है। अब ये दूसरी डेट पर जो आप डे फाइंड कर रहे हैं, ये एक्चुअल डे नहीं होगा, ये एक्चुअल डे नहीं है, ये रेफरेंस के रेस्पेक्ट में डे आएगा, नॉट एक्चुअल डे। ठीक है? अगर ये एक्चुअल डे होता तो हमें फिर इस टाइप की जरूरत ही ना पड़ती, क्योंकि फिर हम उसका आंसर पिछले वाले टाइप से निकाल लेते। तो यहाँ जो आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसमें एक डेट गिवन होगी, उस डेट के रेस्पेक्ट में एक डे गिवन होगा जिसको रेफरेंस बोलते हैं। इस रेफरेंस के रेस्पेक्ट में किसी दूसरी डेट पर आपको डे बताना है। तो यहां पर भी आपको क्या करना है, सबसे पहला काम कि जो भी आपकी डेट गिवन है उससे दूसरी डेट तक की आपको क्या फाइंड करनी पड़ेगी, ड्यूरेशन। ड्यूरेशन फाइंड करनी पड़ेगी। और ड्यूरेशन के रेस्पेक्ट में आपको क्या फाइंड करने हैं, ऑड डेज। तो यहां पर भी आपको बेसिकली ऑड डेज ही फाइंड करने हैं। तो जो भी ड्यूरेशन आएगी उसके रेस्पेक्ट में ऑड डे फाइंड करेंगे। ऑड डे जो आएंगे उनको क्या करना है, आपको रेफरेंस में बस ऐड कर देना है। ऑड डे जो आएंगे उनको रेफरेंस में क्या करना पड़ता है, ऐड करना पड़ता है। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हम ड्यूरेशन की बात करते हैं। अगर ड्यूरेशन डेज के रेस्पेक्ट में अगर आपको गिवन है तो क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है, सबसे पहले उस पर आते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए आ, हमने कोई भी आपका डेट ले ली, three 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 of January 2023। Third January 2023 को डे है वेडनेसडे। ठीक है, थ्री जनवरी 2023 को अगर वेडनेसडे है तो आपसे पूछा गया है यहां पर कि 25 ऑफ जनवरी 23 को कौन सा डे होगा। तो सबसे पहले यहां पर जब इस क्वेश्चन को हम देखते हैं तो यहां जो ये जो आपका ईयर है ये दोनों में क्या है, सेम है। ठीक है, तो ईयर है ये दोनों में क्या है, सेम। अगर मंथ की बात करेंगे तो यहां पर भी मंथ दोनों में क्या है, सेम है। वेरिएशन जो देखने को मिल रहा है वो किसके रेस्पेक्ट में है, डे के रेस्पेक्ट में। अब यहां ड्यूरेशन फाइंड करने के लिए 25 में से क्या करेंगे हम, 3 को माइनस कर देंगे। 25 में से 3 को माइनस करते हैं तो क्या बचता है, 22। 22 क्या है आपके डेज। क्या 22 डेज के रेस्पेक्ट में आप ऑड डे फाइंड कर सकते हैं, 7 से डिवाइड कर देंगे तो यहां पर ऑड डे कितने आएंगे आपके, 1। तो ये 1 ऑड डे आ गए। तो सबसे पहले जो ड्यूरेशन है उसके रेस्पेक्ट में हमने क्या किया, ऑड डे फाइंड कर लिए। और जब ऑड डे फाइंड किए उसको हमें क्या करना है, रेफरेंस में ऐड कर देना है इस तरीके से। पहले क्या करते थे, 1 पर क्या आता था, मंडे आता था, 0 पर संडे आता था, 6 पर सैटरडे आता था। वो यहां पर नहीं करना है आपको। जो भी इसमें रिमाइंडर आएगा या ऑड डे फाइनली आएंगे उनको रेफरेंस में क्या करना है, ऐड कर देना है। तो वेडनेसडे में अगर हम 1 ऐड करेंगे तो क्या मिल जाएगा हमें, थर्सडे। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या आएगा? थर्सडे। ये एक्चुअल डे नहीं है, ये एक रेफरेंस के रेस्पेक्ट में हमने डे फाइंड किया है। ये सभी के समझ में आ रहा है, ठीक है। अब आगे इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें तो नेक्स्ट एग्जाम्पल कुछ इस तरह से गिवन है। जैसे आपको दिया है यहां पर nine of July two thousand twenty four, nine of July two thousand twenty four को अगर सैटरडे है तो आपको ये बताना है ट्वेंटी सेवन जुलाई 2024 को कौन सा डे होगा, ये हमें फाइंड करना है यहाँ पर, ठीक है। तो जो भी आपकी डेट गिवन है उसके रेस्पेक्ट में आप क्या पता करेंगे, ड्यूरेशन पता करेंगे, और ड्यूरेशन पता लग जाएगा तो फिर ऑड डे पता लग जाएंगे सेवन से डिवाइड करके। ऑड डे पता लगे तो उसको रेफरेंस में क्या कर देना, ऐड कर देना है बस, ठीक है। ट्वेंटी, यहाँ पर भी आपका मंथ सेम है, ईयर सेम है, आपका वेरिएशन है किसमें, डे के रेस्पेक्ट में। तो ट्वेंटी सेवन में नाइन जाएगा, कितना बचेगा, एटीन। एटीन को जब सेवन से डिवाइड करेंगे कितना आएगा, four odd day. Four odd day को क्या करना है, रेफरेंस में बस ऐड कर देना है। तो सैटरडे है, सैटरडे में अगर हम फोर ऐड करते हैं तो सैटरडे के बाद संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, तो आंसर क्या आएगा इसका, वेडनेसडे। ये सभी के समझ में आ रहा है, ये उससे थोड़ा आसान है, ठीक है। ड्यूरेशन फाइंड कर लो, ड्यूरेशन फाइंड हो गई तो उसके बाद में आपके ऑड डे पता लग जाएंगे। अगर डे के रेस्पेक्ट में गिवन है तो डायरेक्ट सेवन से डिवाइड करके हम इसमें ये पता कर लेंगे कि कितने ऑड डे हैं, उसको रेफरेंस में ऐड कर देना है। अब इसके बाद अगर मान लो इसका क्वेश्चन इस तरह से कुछ दे दिया जाए, जैसे यहाँ पर twenty nine of October two thousand thirty two, twenty nine of October two thousand thirty two को अगर ट्यूसडे है, ट्यूसडे, तो आपको ये बताना है फोर अक्टूबर 2032 को कौन सा डे होगा। अब पिछले क्वेश्चंस में और इस क्वेश्चन में फर्क किस चीज का है कि यहां पर जो आपको डे गिवन है, अब आपको बैक डेट पर जाना है, अब आपको आगे से पीछे की तरफ चलना है। ये आपका डेट 29 अक्टूबर आगे की डेट है और, और 4 अक्टूबर क्या है, ये पीछे की डेट है। तो जब बैक डेट पे हम जाते हैं तो वहां पर क्या चेंजेस करने हैं। सबसे पहली चीज देखो, यहां पर ईयर सेम है, मंथ सेम है, डिफरेंस है केवल किसमें, डे के रेस्पेक्ट में। 29 में से 4 जाएगा तो कितना बचेगा, 25, ठीक है। और 25 को जब 7 से डिवाइड करेंगे कितना आएगा यहाँ पर, 4 ऑड डे। सबसे पहले ये काम फाइंड करना है, जो भी आ, आपकी बड़ी डेट है उसमें से छोटी वाली डेट के रेस्पेक्ट में ऑड डे फाइंड कर लिए।
ये तो देख ले।
अब देखो ध्यान से, अब यहां पर चेंज आएगा एक,
वाला है वो।
ट्यूसडे 29 अक्टूबर को ट्यूसडे है तो आपको ये बताना है 4 अक्टूबर को कौन सा डे होगा। तो जो भी आपके ऑड डे आए हैं उसको आपको यहाँ पर क्या करना होता है, माइनस। जब भी बैक डेट की तरफ जाते हैं तो ऑड डे को क्या करना पड़ता है, माइनस करना पड़ेगा। और जब आगे की तरफ जाएंगे तो ऑड डेज को क्या करना पड़ेगा, प्लस। ठीक है, तो इसमें अगर हम फोर डे माइनस करेंगे तो ट्यूसडे में से अगर फोर डे माइनस करते हैं तो क्या आएगा, संडे। ट्यूसडे में वन डे माइनस करेंगे वेडनेसडे, उसके बाद ट्यूसडे, फिर आपका मंडे और फिर संडे। तो यहां पर जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, संडे। ये सभी के समझ में आ रहा है?
ट्यूसडे में माइनस कर रहे हैं।
हाँ, माइनस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आप बैक डेट की तरफ जा रहे हैं।
ट्यूसडे में से चार माइनस करके
क्योंकि 20 अक्टूबर आपका 2032 को आपको गिवन था ट्यूसडे, आपको 4 अक्टूबर तक पहुंचना था। तो ये क्या है, आपका पीछे की डेट है, ये पास्ट की डेट पे जाना है आपको। और जब भी हमें पास्ट की डेट पर जाना होता है तो जो भी ऑड डे आते हैं उसको हमें माइनस करना होगा। और जब भी हम्म
सैटरडे होगा ना।
आपने माइनस
अच्छा ट्यूसडे, हाँ सॉरी थर्सडे समझा था ना इसको। इसमें अगर हम माइनस करेंगे, हाँ इसको करेक्ट कर लेना, इसमें अगर माइनस फोर करेंगे, इसको थर्सडे समझ के आंसर बताया था, इसमें ट्यूसडे में माइनस करेंगे तो फ्राइडे आएगा। हाँ तो इसको करेक्ट कर लेना, फ्राइडे आंसर है। बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है ना? जो भी आपके ऑड डे आएंगे उनको माइनस करना है जब आपका पास्ट डेट पे जाना होगा। अब इससे आगे चलते हैं, लिख लिया इसको, इसको लिख लिया। इसके बाद अब हम बात करेंगे जब आपका ड्यूरेशन डे के साथ साथ मंथ के रेस्पेक्ट में भी दे दी जाए। ड्यूरेशन डे के साथ साथ मंथ के रेस्पेक्ट में भी अगर गिवन हो तो वहां पर क्या चेंजेस करने होते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आपको गिवन है थर्ड ऑफ जनवरी 2024 को अगर फ्राइडे है, थर्ड जनवरी 2024 को अगर फ्राइडे है तो आपको ये बताना है आ, कि 17 फेब 2024 को कौन सा डे होगा। 17 फेब 2024 को कौन सा डे होगा। अब इसको जरा ध्यान से समझ लेना कि यहां पर अगर हम देखेंगे तो ईयर तो सेम है, वेरिएशन है किसमें आपका, मंथ में और डे में। तो मंथ और डे के रेस्पेक्ट में जब भी वेरिएशन देखने को मिलता है तो हमें क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है इसके बारे में आते हैं। यहां पर भी हमें ड्यूरेशन ही फाइंड करनी है और ड्यूरेशन अगर फाइंड कर ली तो उसके रेस्पेक्ट में ऑड डे पता लग जाएंगे, ऑड डे को क्या करना है, रेफरेंस में ऐड कर देना है। सैटरडे देख लेते हैं आंसर क्या आ रहा है। सबसे पहले ये बताओ, आ, थर्ड ऑफ़ जनवरी से जब आगे चलते हैं तो जनवरी पहले कंप्लीट होगा। जनवरी में टोटल कितने डे होंगे? थर्टी वन। थर्टी वन में थ्री गया तो कितना बचा? ट्वेंटी एट। और ट्वेंटी एट को जब सेवन से डिवाइड करोगे, ये जनवरी के रेस्पेक्ट में ऑड डे हैं, तो कितना आएगा? ज़ीरो ऑड डे। ये तो जनवरी के रेस्पेक्ट में हो गया। अब फेब की बात करेंगे तो फेब में कहां तक जाना है आपको? 17 तक। तो 17 को 7 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? थ्री ऑड डे। जनवरी के ऑड डे बचे हुए, फरवरी के बचे हुए ऑड डे, दोनों का सम किया तो कितना आ गया? थ्री ऑड डे। और थ्री को क्या करना है इसमें? फ्राइडे में ऐड कर देना है। फ्राइडे में अगर थ्री डे ऐड करेंगे तो आंसर क्या आएगा आपका? मंडे। ये सभी के समझ में आ गया। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? मंडे। तो जब भी डे और मंथ के रेस्पेक्ट में होगा तो आपको इसी तरीके से फाइंड करना है। इसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल देख लेते हैं इसका। अगला क्वेश्चन है सिक्स सितंबर two thousand twenty five. Six सितंबर two thousand twenty five को गिवन है आपको डे, मंडे यहाँ पर गिवन है। इसके रेस्पेक्ट में आपको ये बताना है ट्वेंटी फाइव दिसंबर two thousand twenty five को कौन सा डे होगा। अब जरा इसके रेस्पेक्ट में फाइंड करो। इसके साथ ही आपका और भी क्वेश्चंस को लिख लेते हैं। जैसे नेक्स्ट एग्जांपल है ट्वेंटी थ्री जनवरी टू थाउजेंड फोर्टी एट को वेडनेसडे है, तो बताना है आपको सिक्सटीन अप्रैल टू थाउजेंड फोर्टी एट को कौन सा डे होगा। लास्ट क्वेश्चन लिखिए एक। लास्ट क्वेश्चन में आपको गिवन है थर्टीन मार्च नाइनटीन एटी सेवन को यहाँ पर गिवन है आपका थर्सडे, तो आपको बताना है फिफ्टीन अगस्त 1987 को कौन सा डे होगा। तो इन सारे क्वेश्चंस को एक बार सॉल्व करिए, उसके बाद उनके आंसर मैच करते हैं। इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशन पर आते हैं। सबसे पहले फर्स्ट वाले क्वेश्चन में सिक्स सितंबर 2025 को मंडे है, तो सितंबर है वो कितने मंथ, कितने डे का होगा? थर्टी। थर्टी में से सिक्स जाएगा तो ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर को जब सेवन से डिवाइड करेंगे तो डायरेक्ट हम थ्री लिख सकते हैं इसको, रिमाइंडर आपका थ्री आएगा। तो सितंबर के रेस्पेक्ट में जो ऑड डे बचे वो कितने बचे? थ्री। इसके बाद अक्टूबर में, क्योंकि सितंबर के बाद अक्टूबर भी क्रॉस करना पड़ेगा, तो यहां पर भी थ्री आ गया।
नवंबर में आएँगे तो यहाँ पर कितने ऑड डे आएँगे? टू। और इसके बाद जब हम दिसंबर पर पहुँचते हैं फाइनली तो 25 को 7 से डिवाइड करेंगे, कितने आएँगे? फोर ऑड डे। ठीक है, यहाँ तक आ, सही किया होगा आप लोगों ने। अब देखो ये फोर है और ये थ्री सेवन ये कैंसिल हो जाएगा, ज़ीरो रिमाइंडर आएगा तो क्या बचेगा? थ्री और टू फाइव। तो यहाँ पर कितने आ गए? फाइव ऑड डे। तो ड्यूरेशन के रेस्पेक्ट में, डे और मंथ के रेस्पेक्ट में जब हमने वेरी किया तो फाइनली हमें फाइव ऑड डे मिले। रेफरेंस में जब आप फाइव ऐड करेंगे तो कितना आएगा आपका इसमें? रेफरेंस में फाइव ऐड करेंगे तो सैटरडे, तो मंडे में फाइव डे ऐड कर लो तो आपको सैटरडे आंसर मिल जाएगा इसका। फ़र्स्ट वाले क्वेश्चन का आंसर कितने लोगों का सही था? फ़र्स्ट वाले क्वेश्चन का आंसर बाकी के लोगों को समझ में आ गया जिनका आंसर नहीं आया था? गलती कहाँ हो रही है, इसको दोबारा समझाना तो नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में 23 जनवरी 2048 को वेडनेसडे है, आपको बताना है 16 अप्रैल 2048। तो यहाँ पर ये 48 ये तो सेम है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। वेरी कर रहा है आपका मंथ और डे। तो सबसे पहले जनवरी में आपके टोटल 31 डेज होते हैं। 31 में 23 माइनस हुआ, कितना बचा? 8। 8 को 7 से डिवाइड किया तो जनवरी में कितने दिन बच गए आपके? 1। इसके बाद हम फेब की तरफ चलते हैं, क्योंकि 2048 क्या है? लीप ईयर, फोर से डिवाइड हो जाता है, तो लीप ईयर के रेस्पेक्ट में फेब होगा 29 डेज का और यहाँ पर ऑड डे आएँगे 1। इसके बाद जब हम मार्च की तरफ गए तो यहाँ पर मार्च में कितने? 3 ऑड डे 31 डे के रेस्पेक्ट में, और फिर अप्रैल पर जब पहुँचे तो यहाँ पर ऑड डे 16 को 7 से डिवाइड करेंगे तो 2, ठीक है। अब देखो 3 और फोर फाइव और टू सेवन, तो ये सारे कट गए, तो फाइनली आपके पास कितने बचे? जीरो ऑड डे। अब जीरो पे डायरेक्ट संडे मत लिख देना, इसको रेफरेंस में ऐड करना होता है। रेफरेंस में जब ऐड करेंगे तो वापस हमें सेम आंसर मिल जाएगा, क्या? वेडनेसडे। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो क्या आएगा? वेडनेसडे। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या है? सेकंड वाले का वेडनेसडे। कितने लोगों का सही था वेडनेसडे? सेकंड वाले का। अब थर्ड वाले पर आते हैं। थर्ड वाले क्वेश्चन में 13 मार्च से आपको 15 अगस्त तक जाना था, क्योंकि ईयर नॉन लीप ईयर है, लेकिन आपका ड्यूरेशन अगर आपकी काउंट नहीं हो रही है फरवरी की, तो यहाँ पर आपका लीप ईयर हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आ, सबसे पहले मार्च में 31 में से 13 माइनस करेंगे तो कितना आएगा? 18। 18 को 7 से डिवाइड किया तो 4। मार्च के बाद अप्रैल, अप्रैल में 2, मई, जून, जुलाई और अगस्त में आपका 15 को 7 से डिवाइड किया 1। अब देखो क्या कैंसिल हो सकता है, 4 और 3 7, 3 और 2 5 और 2 7, ये कैंसिल हो गए सारे 7। बचा कितना यहाँ पर? 1 ऑड डे, और 1 ऑड डे को इसमें ऐड कर देंगे तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर? फ्राइडे। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा? फ्राइडे। तो इसमें लास्ट क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपका फ्राइडे हो जाएगा। तो ये सभी के समझ में आ गए क्वेश्चंस। ये तो थे आपका डे और मंथ के रेस्पेक्ट में वेरिएशन। अब ये देखना है कि जब ईयर के रेस्पेक्ट में वेरिएशन होगा तो क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है।
आगे इसके हम लोग चलते हैं अब ईयर के रेस्पेक्ट में। जब भी ड्यूरेशन ईयर के रेस्पेक्ट में होगी तो क्वेश्चन किस तरह से आपके सॉल्व करने होते हैं और कैसे हमें ऑड डे फाइंड करने होंगे, तो उस पर आते हैं। पिछले वाले पेज में ये देख लो, सॉल्यूशन है। अब ईयर के रेस्पेक्ट में जब भी ड्यूरेशन गिवन होगी तो हमें कैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है, इस पर आते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपको गिवन है first of January two thousand one. First of January 2001 को अगर ट्यूसडे है, ट्यूसडे, तो क्या आप ये बता सकते हैं फर्स्ट ऑफ जनवरी 2002 को कौन सा डे होगा? अब फर्स्ट क्वेश्चन में जो ड्यूरेशन गिवन है वो आपकी ड्यूरेशन आपका वन ईयर के रेस्पेक्ट में गिवन है। देखो यहाँ पर डेट सेम है, मंथ सेम है, वेरिएशन किसमें है? ईयर में। अभी तक हमने डे और मंथ के रेस्पेक्ट में वेरिएशन देखा था, यहाँ पर वेरिएशन ईयर के रेस्पेक्ट में गिवन है। और आपको ये भी पता है कि ये, ये जो वेरिएशन है वो केवल पूरा वन ईयर का है। तो ये जो वन ईयर है ये क्या है? नॉन लीप ईयर। ये क्या है? नॉन लीप ईयर, यानी कि कोई भी एक सिंपल ईयर दे रखा है। सिंपल ईयर में कितने डेज होते हैं? 365। 365 डेज के रेस्पेक्ट में आपके ऑड डे कितने आते हैं? वन। ये हमने पहले भी फाइंड किया था। तो वन ऑड डे जो आए उसको हमें क्या करना है? रेफरेंस में ऐड कर देना है। तो ट्यूसडे में वन ऐड करेंगे तो क्या आएगा? वेडनेसडे। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा? वेडनेसडे। यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, बड़ा आसान सा है ये, ठीक है। अब आपसे लेकिन अगर ये पूछ लिया जाए कि ये बताओ थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2001 को कौन सा डे होगा, तो क्या आप बता पाएंगे? मंडे।
सर मंडे कैसे होगा? ट्यूसडे होगा ना।
थर्टी फर्स्ट दिसंबर, इससे एक दिन पहले की तो बात हो रही है। तो यहां पर अगर एक दिन पहले आपसे पूछता है कि कौन सा दिन होगा, तो वेडनेसडे में आप क्या करोगे? सिंपली वन माइनस कर दोगे। वेडनेसडे में वन माइनस कर दोगे। देखो फिर से सुनो, फर्स्ट जनवरी 2001 को ट्यूसडे था, फर्स्ट जनवरी 2002 को एक डे ऐड कर दिया, वेडनेसडे आ गया। आपसे पूछा जा रहा है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2001, यानी कि इससे एक दिन पहले की बात हो रही है। तो यहां पर एक माइनस कर दिया तो यहां पर क्या आ गया? ट्यूसडे। अब ये इंसिडेंट जो यहां पर हुआ ये हर नॉन लीप ईयर में होगा। तो इसके रेस्पेक्ट में हमने ये देखा कि किसी भी नॉन लीप ईयर में ईयर का जो लास्ट डे होगा, ईयर का जो लास्ट डे होगा वो सिमिलर होगा किसके? ईयर के फर्स्ट डे के, ईयर के फर्स्ट डे के सिमिलर होगा। ये बात सभी के समझ में आ गई?
Uh, सबसे पहले ईयर के रेस्पेक्ट में हमने एक बहुत ही बेसिक फिनोमिना देखा कि साल का जो पहला दिन है वो साल के लास्ट दिन के बराबर होता है, सेम होता है, सिमिलर। कब? जब आपका ईयर नॉन लीप ईयर है। क्लियर है ये? लेकिन जब भी हम बात करते हैं किसी भी लीप ईयर की, अगर हम बात कर रहे हैं किसी भी लीप ईयर की, तो लीप ईयर के रेस्पेक्ट में क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपको गिवन है फर्स्ट जनवरी 2004, फर्स्ट जनवरी 2004 को अगर यहाँ पर गिवन है फ्राइडे, ठीक है, तो क्या आप ये बता सकते हैं फर्स्ट जनवरी 2005 को कौन सा डे होगा? अब यहाँ पर भी अगर देखें तो देखो डे सेम है, मंथ सेम है, वेरिएशन है किसमें? ईयर्स में। और ईयर के रेस्पेक्ट में जब हम कैलकुलेट करेंगे तो ये एक साल जो है ये लीप ईयर वाला साल है। लीप ईयर वाले साल में 366 डे होते हैं। लीप ईयर वाले साल में 366 डे, 7 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? टू ऑड डे। और टू को जब हम फ्राइडे में ऐड कर देंगे तो हमारे हमें क्या मिल जाएगा? संडे। संडे मिल जाएगा, यानी कि फर्स्ट जनवरी 2005 को कौन सा डे होगा? संडे। ये क्लियर है सबको? अब इस वाले क्वेश्चन की तरह यहां पर भी अगर आपसे कहा जाए कि थर्टी फर्स्ट जन दिसंबर 2004 को कौन सा डे होगा, तो आप क्या करोगे? संडे में से एक डे माइनस कर दोगे तो आपको आंसर क्या मिल जाएगा? सैटरडे। अब इसको भी हम लोग आपका इस फॉर्म में लिख लेते हैं। किसी भी लीप ईयर में, किसी भी लीप ईयर में आ, साल का जो आखिरी दिन होगा, लास्ट डे होगा, ईयर का जो लास्ट डे होगा वो ईयर के फर्स्ट डे में एक ऐड करने पर हमें मिल जाएगा। ईयर का जो लास्ट डे होगा ईयर के फर्स्ट डे में वन ऐड करने पर हमें मिल जाएगा। तो अगर ये कहा जाए जैसे ये 2024 चल रहा है, ये क्या है आपका लीप ईयर है, तो इस लीप ईयर का अगर फर्स्ट डे अगर मान लो ट्यूसडे है तो इसका लास्ट डे क्या होगा? वेडनेसडे। डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। अगर आपसे कहा जाए कि 2025 जो कि आपका क्या है नॉन लीप ईयर, उसका अगर फर्स्ट डे सैटरडे है तो लास्ट डे क्या होगा? सैटरडे होगा। तो अगर ये आपका सबसे क्या है, सबसे बेसिक फिनोमिना है ईयर के रेस्पेक्ट में। जब हम जाते हैं ड्यूरेशन ईयर के रेस्पेक्ट में लेंगे तो हमें ये याद रखना है कि साल का जो लास्ट डे है वो फर्स्ट डे के इक्वल कब होगा? जब ईयर नॉन लीप ईयर है। और साल का लास्ट डे फर्स्ट डे में वन ऐड करने पर मिलता है कब? जब वो लीप ईयर है। तो ये पहला फिनोमिना था ईयर के रेस्पेक्ट में। अब इससे आगे बढ़ते हैं, लिख लो इसको, फिर इसके आगे बढ़ते हैं। ईयर के रेस्पेक्ट में हमने ये देखा कि आ, कैसे हमें ऑड डे फाइंड करने हैं और किस डेट पर कौन सा डे होगा। अब ईयर की ड्यूरेशन अगर बढ़ा दी जाए तो कैसे फाइंड करना होता है, इस पर आते हैं आपका फर्स्ट एग्जांपल से। देखो जरा ध्यान से, अब जब भी हमने ईयर लिया था, फर्स्ट जनवरी से हमने स्टार्ट किया था, तो जरूरी नहीं है कि आपका एक ईयर की ड्यूरेशन फर्स्ट जनवरी से फर्स्ट जनवरी तक ही हो, फर्स्ट मार्च से फर्स्ट मार्च तक भी हो सकती है, वो थर्टी फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट थर्टी अप्रैल से थर्टी अप्रैल तक भी हो सकती है। इसके अलावा सेवन जुलाई से सेवन जुलाई तक भी हो सकती है। तो जरूरी नहीं ड्यूरेशन आपकी जो गिवन हो वो आपका एक फर्स्ट जनवरी से ही दी जाए। जैसे एग्जांपल के लिए यहाँ पर गिवन है third of March, third of March two thousand twenty three, third of March two thousand twenty three को अगर वेडनेसडे है, वेडनेसडे, तो आपको ये बताना है थर्ड ऑफ मार्च two thousand thirty two को कौन सा डे होगा। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, इसमें देखो जरा, थ्री मार्च, तीन मार्च 2023 को कौन सा दिन है, बुधवार, वेडनेसडे। तो थ्री मार्च टू थाउजेंड थर्टी टू को हमें डे बताना था। तो यहां पर अगर देखेंगे तो देखो डे सेम है, मंथ सेम है, वेरिएशन कहां पर देखने को मिल रहा है, ईयर के रेस्पेक्ट में। अब इस वेरिएशन की अगर हम बात करें तो 32 से अगर 23 से 32 पर आना है तो नाइन ईयर का वेरिएशन है। अब नाइन ईयर के रेस्पेक्ट में आपको क्या फाइंड करने हैं, ऑड डे। अब नाइन ईयर के रेस्पेक्ट में जब आप ऑड डे देखोगे तो जनरली हम लोग क्या करते थे, फोर से डिवाइड करके ऑड डे देखते थे, लेकिन तब वो ड्यूरेशन जीरो से गिवन होती थी और एक पर्टिकुलर ईयर तक। यहां पर जो ड्यूरेशन है वो बाउंड है एक लिमिट में, कहां पर आपका ट्वेंटी थ्री से कहां तक जाना है, थर्टी टू तक। अब इसमें अगर हम लीप ईयर की बात करते हैं तो ट्वेंटी थ्री के बाद ट्वेंटी फोर वाला ईयर लीप ईयर है, काउंट हो जाएगा इस ड्यूरेशन में। ट्वेंटी एट वाला लीप ईयर है और इसके बाद थर्टी टू वाला वो थ्री मार्च पर पहुंचने की वजह से वो भी काउंट हो जाएगा। तो टोटल लीप ईयर कितने आ गए, थ्री। लेकिन अगर फोर से डिवाइड करते तो आपका टू आता और आंसर गलत हो जाता। तो फोर से डिवाइड नहीं करना है, यहां पर आपको नॉर्मली काउंट करने पड़ेंगे कि कितने लीप ईयर आएंगे। तो टोटल यहां पर कितने, थ्री लीप ईयर, कौन कौन से, twenty four, twenty eight, thirty two. Thirty two इसलिए क्योंकि तीन मार्च तक आप पहुंच चुके हैं, ट्वेंटी नाइन फेब क्रॉस हो गया है। इसके बाद अगर हम नॉन लीप ईयर की बात करते हैं तो नॉन लीप ईयर आपके कितने बचे, आ, ये सिक्स बचे, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, दोनों को ऐड किया तो ट्वेल्व को सेवन से डिवाइड किया तो यहाँ पर फाइव ऑड डे। तो आ, सबसे पहले जो ड्यूरेशन थी नाइन ईयर, उसके रेस्पेक्ट में ऑड डे कितने आ गए, फाइव। यहां तक किसी को कोई डाउट तो नहीं है। अब फाइव ऑड डे आए, इसको क्या करना है, वेडनेसडे में ऐड कर देना है।
सर ट्वेल्व कैसे आया?
ट्वेल्व सिक्स और सिक्स ट्वेल्व। ये देखो थ्री लीप ईयर थे, वन लीप ईयर में कितने ऑड डे होते हैं, टू, तो यहां पर थ्री में कितने हो जाएंगे, six. Six non leap year, one का मल्टीप्लाई तो यहां पर सिक्स ऑड डे, दोनों को ऐड किया, ट्वेल्व को सेवन से डिवाइड किया फाइव, और फाइव को हमने जब वेडनेसडे में ऐड किया तो कितना मिल जाएगा हमें? मंडे। तो यहाँ पर आपका ऐड करेंगे तो आंसर में क्या आ जाएगा? मंडे। ये सभी के समझ में आ रहा है। इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं तो आप आराम से इसको कर लोगे और इसके एग्जाम्पल दे देते हैं, आप सॉल्व करना खुद से। आ, जैसे इसमें नेक्स्ट एग्जाम्पल लिखो, सोलह जुलाई टू थाउजेंड सिक्सटीन, सोलह जुलाई 2016 को अगर थर्सडे है तो बताना है आपको 16 जुलाई 2005 को कौन सा डे था। अब इसमें बैक डेट की तरफ जाना है, इसमें ध्यान रखना जो भी ऑड डे आएंगे उनको माइनस करना है। नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी फोर अक्टूबर यहाँ पर 1962 को अगर मंडे है तो बताना है आपको 24 अक्टूबर 1983 को कौन सा डे होगा। तो ये फर्स्ट थ्री क्वेश्चन है, इनको जरा एक बार सॉल्व करिए, उसके बाद इसके सॉल्यूशन पर आते हैं। चलिए इसमें फर्स्ट वाले क्वेश्चन के सॉल्यूशन पर चलते हैं। इसमें 16 जुलाई 2016 से 16 जुलाई 2005 पर जाना है। तो इसमें टोटल जो आपका वेरिएशन है वो कितना 11 ईयर का है। अब इन 11 ईयर के रेस्पेक्ट में देखो ध्यान से, टोटल 11 ईयर के रेस्पेक्ट में आपके लीप ईयर भी होंगे और नॉन लीप ईयर भी होंगे। लीप ईयर की अगर हम बात करते हैं तो टू, 2005 के बाद का लीप ईयर कौन सा आएगा? एट, एट आएगा। एट के बाद कौन सा आएगा? ट्वेल्व। ट्वेल्व के बाद सिक्सटीन भी इंक्लूड हो जाएगा क्योंकि 16 जुलाई तक आप पहुंच चुके हो। तो आपके टोटल थ्री लीप ईयर आ गए यहाँ पर। फोर से डिवाइड करते तो टू आता, आंसर गलत हो जाता। फोर से इसलिए डिवाइड नहीं करना था। थ्री लीप ईयर और रिमेनिंग एट क्या आ गए आपके नॉन लीप ईयर। अब इनके रेस्पेक्ट में ऑड डे कितने आ जाएंगे? सिक्स, और यहां पर कितना आ गया? एट। तो ये कितना आ गया? फोर्टीन को सेवन से डिवाइड किया तो यहां पर जीरो ऑड डे, यानी कि रेफरेंस में आपको क्या माइनस करना है? जीरो। माइनस क्यों करना पड़ा? क्योंकि यहां पर हमें बैक डेट पर जाना था। अगर ये वन या टू डे आते तो आंसर कुछ अलग ही आता। तो ऐड नहीं करना है, यहां पर क्या करना है? सब्ट्रैक्ट करना है। तो जब आपने थर्सडे में एक दिन आप सब्ट्रैक्ट किया, जीरो डे सब्ट्रैक्ट किया, तो वापस आपको क्या मिल जाएगा? थर्सडे। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? थर्सडे। कितने लोगों का आंसर सही था ये वाला? थर्सडे। इसके बाद लास्ट वाले क्वेश्चन में 24 अक्टूबर 1962, 62 को मंडे है, आपको बताना है कि 1983 को कौन सा डे होगा 24 अक्टूबर में। अब सबसे पहले ड्यूरेशन की बात करें तो यहां पर ईयर में वेरिएशन है और कितने ईयर का वेरिएशन है? ट्वेंटी वन ईयर का। ट्वेंटी वन हो गया ना? हाँ, ट्वेंटी वन के रेस्पेक्ट में आपके लीप ईयर भी हैं और नॉन लीप ईयर भी हैं।
अगर लीप ईयर की बात करते हैं तो लीप ईयर सिक्सटी टू के बाद क्या पड़ेगा? Sixty four, sixty six, sixty four, sixty eight, उसके बाद सेवेंटी टू, सेवेंटी सिक्स और एटी, टोटल आपके फाइव लीप ईयर और रिमेनिंग आपके सिक्सटीन क्या आ गए? Non leap year. Five to जा टेन और सिक्सटीन मैं वन का मल्टीप्लाई तो सिक्सटीन, तो ये कितना आ गया? ट्वेंटी सिक्स को सेवन से डिवाइड किया, कितना आ गया? फाइव ऑड डे। तो जितने भी ऑड डे आए थे उसको रेफरेंस में क्या कर देना है? ऐड कर देना है। तो ये कितना आएगा? सैटरडे। तो सॉल्व करने पर जो आंसर मिलेगा वो क्या आएगा? सैटरडे। तो सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर सैटरडे कितने लोगों का सही था? सैटरडे। समझ में आ गया सभी के ये? क्लियर है ये? तो ये टाइप नंबर टू यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसमें जो ड्यूरेशन बताया गया था आपको डे के रेस्पेक्ट में जनरली दिया जा सकता है, डे मंथ के रेस्पेक्ट में या ईयर के रेस्पेक्ट में। इसके बाद लास्ट टाइप की तरफ चलते हैं। इसमें कैलेंडर के आ, पीछे लिखना था, लिख लो उसको। नेक्स्ट इसमें अब हम बात करेंगे आइडेंटिकल कैलेंडर के कॉन्सेप्ट की। तो हेडिंग है आइडेंटिकल कैलेंडर। आइडेंटिकल कैलेंडर, देखो जरा ध्यान से, आइडेंटिकल कैलेंडर के कॉन्सेप्ट को समझेंगे। इसमें छोटा सा कॉन्सेप्ट है इसका, आज ही खत्म हो जाएगा। देखो ध्यान से, पीछे सुन लो ध्यान से। हाँ, थ्री टाइप है, type number three. Identical calendar क्या होता है कि कोई ऐसा कैलेंडर और जिसको जब हम दूसरे कैलेंडर से हम कंपेयर करते हैं, किसी कैलेंडर को किसी दूसरे ईयर के कैलेंडर से जब कंपेयर किया जाएगा तो वहां पर जितनी भी डेट है उस डेट पर जो डे मिलेगा वो सेम डेट पर डे आपको दूसरे कैलेंडर में भी मिलना चाहिए। जैसे फर्स्ट जनवरी को अगर वहां पर मंडे है तो दूसरे वाले कैलेंडर में भी फर्स्ट जनवरी को मंडे होना चाहिए। अगर वहां पर फर्स्ट मार्च को अगर फ्राइडे है तो उसमें भी फ्राइडे हो। अगर फर्स्ट सेवन जुलाई को अगर वहां पर सैटरडे है तो उसमें भी सैटरडे होना चाहिए। मीन्स सारी डेट पर डे होंगे वो सेम रहेंगे। अगर उस कैलेंडर को हम दूसरे वाले कैलेंडर की तरह यूज करें तो उसमें बस ईयर में चेंज कर दिया जाए, बाकी आपका वो कैलेंडर क्या रहेगा, सेम रहेगा। आइडेंटिकल कैलेंडर की जब हम बात करते हैं तो यहां पर जब दो टाइप के ईयर होंगे आपके, एक तो नॉन लीप ईयर होगा और एक लीप ईयर। तो किसी भी नॉन लीप ईयर का जो कैलेंडर है, किसी भी नॉन लीप ईयर का कैलेंडर क्या किसी लीप ईयर के सिमिलर हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि लीप ईयर में आपका एक डे का अंतर आता है फेब के अंदर। जैसे 28 फेब के बाद 29 फेब जब क्रॉस होगा तो उसके बाद से एक एक दिन का अंतर आ जाएगा। हालांकि ऐसा हो सकता है कि एक से लेकर 28 फरवरी तक की डेट पर जो डे हो वो नॉन लीप ईयर कैलेंडर के सिमिलर हो, लेकिन फर्स्ट मार्च के बाद की जो डेट होंगी उनमें आपका चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहां पर नॉन लीप ईयर का कैलेंडर किसके सिमिलर होगा? नॉन लीप ईयर के ही सिमिलर होगा। ऐसे अगर हम बात करते हैं लीप ईयर की, तो लीप ईयर का जो कैलेंडर है वो लीप ईयर के ही सिमिलर होगा। यहां पर वो नॉन लीप ईयर के कभी सिमिलर नहीं होता है। तो यहां पर ये सिमिलर होगा किसके? लीप ईयर के।
तो जब भी हम आइडेंटिकल कैलेंडर का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं तो टोटल आपके जो ईयर होंगे, जैसे आपका हर फोर ईयर पे क्या लीप ईयर रिपीट करता है तो यहाँ पर सबसे पहले लीप ईयर के बाद वाला साल लेते हैं तो लीप ईयर प्लस वन लिखते हैं उसको। जैसे 2024 के बाद नेक्स्ट ईयर क्या है 2025, तो उसको क्या लिखेंगे, लीप ईयर प्लस वन। ऐसे ही आपका सेकंड ईयर क्या आएगा, लीप ईयर प्लस टू, इसके आगे लीप ईयर प्लस थ्री, और ये लास्ट में क्या आ जाएगा, लीप ईयर। ये फोर टाइप के ईयर होते हैं, leap year plus one, leap year plus two, leap year plus three और लीप ईयर। अब जो लीप ईयर प्लस वन है ये इस, इसका जो कैलेंडर है ये रिपीट करता है एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में, और वो टाइम कितना है, सिक्स ईयर। ये सिक्स ईयर के बाद रिपीट करेगा। जैसे 2025 का जो कैलेंडर है उसके आइडेंटिकल कैलेंडर आपको कब मिलेगा, 2031 में, 31, सिक्स ईयर आपको ऐड कर देना है। ऐसे ही लीप ईयर प्लस टू का जो कैलेंडर है ये रिपीट करेगा कितना आपका, 11 ईयर के आफ्टर, 11 ईयर के आफ्टर। लीप ईयर प्लस थ्री का कैलेंडर ये रिपीट करेगा, ये भी आपका 11 ईयर के आफ्टर रिपीट करता है। और लीप ईयर का जो कैलेंडर है ये रिपीट करता है 28 ईयर के आफ्टर, ठीक है, 28 ईयर के आफ्टर। साथ में एक कंडीशन और गिवन है, कंडीशन ये है कि ये जो ड्यूरेशन गिवन है इनके जब ये ड्यूरेशन कवर होती हैं तो इनके बीच में कोई ऐसा ईयर ना आए जो कि आपका, कोई ऐसी सेंचुरी ना आए जो कि आपकी क्या हो, नॉन लीप ईयर की सेंचुरी हो। अगर वो लीप ईयर की सेंचुरी है तब तो ये रिजल्ट सेम रहेगा डेटा, लेकिन अगर नॉन लीप ईयर की सेंचुरी उस ड्यूरेशन में आ जाती है तब यहाँ पर चेंजेस देखने को मिलते हैं जो कि आपके एग्जाम में आपके नहीं पूछे जाते। तो जनरली हमें आपका यही डेटा फाइनली याद रखना है। तो ये टेबल है जो आपको आइडेंटिकल कैलेंडर के रेस्पेक्ट में ध्यान रखनी होती है, ठीक है। अब बड़े आसान आसान से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस पर डायरेक्ट आप आंसर बता सकते हैं। क्या आप ये बता सकते हैं 2014 का कैलेंडर किसके सिमिलर होगा? 2014 का कैलेंडर किसके सिमिलर होगा ये बता सकते हैं? तो आपको ये पता है 2014 से जस्ट पहले लीप ईयर कौन सा था, 2012। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं आपका 2012 प्लस टू यानी कि लीप ईयर प्लस टू, और लीप ईयर प्लस टू के कैलेंडर कितना 11 ईयर के आफ्टर रिपीट होते हैं, तो प्लस 11 कर दिया तो कितना आ गया 2025। तो 2014 का कैलेंडर कब रिपीट करेगा, 2025 में। फिर से सुन लो इसको, 2014 था, इसको क्या लिखा 2012 प्लस टू। 12 क्यों लिखा, क्योंकि लीप ईयर के रेस्पेक्ट में आपको लिखना है इसको। 12 इससे पहले लीप ईयर क्या पड़ेगा 2012 प्लस टू किया तो ये लीप ईयर प्लस टू है जो कि 11 ईयर के आफ्टर रिपीट करेगा, तो आंसर क्या आएगा 2025। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपसे कहा जाए कि 2023 का कैलेंडर बताइए कब रिपीट करेगा। अब 23 से पहले लीप ईयर कौन सा था, 2020। तो इसको लिखेंगे 2020 प्लस थ्री, यानी कि लीप ईयर प्लस थ्री, और ये रिपीट करेगा फिर 11 ईयर के आफ्टर, तो कितना आएगा? 2034। तो ये कैलेंडर दोनों आइडेंटिकल होंगे। ये ये एक्चुअल डेटा है, आप कैलेंडर को उठा के देख लेना 2023 के और 2034 के, दोनों कैलेंडर आपको सेम मिलेंगे, सारी डेट पर डे सेम होंगे। इसके बाद जैसे नेक्स्ट एग्जांपल है इसमें, हाँ नहीं टूटा, जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका गिवन है इसमें 1985 का कैलेंडर बताओ कब रिपीट करेगा? 1985 का कैलेंडर कब रिपीट करेगा? 1984 प्लस वन लिखेंगे, यानी कि लीप ईयर प्लस वन, तो सिक्स ईयर ऐड कर दिए, तो यहाँ पर कितना आएगा? 1991। तो 1991 में क्या कर जाएगा? ये रिपीट कर जाएगा। तो ये आइडेंटिकल कैलेंडर का कॉन्सेप्ट है। तो ये सारे जो डेटा है ये ईयर के लिए सेम रहेगा, बस लिमिटेशन इसकी क्या रहती है इसकी कि इस ड्यूरेशन में कोई ऐसी सेंचुरी ना आ जाए जो कि क्या हो, नॉन लीप ईयर की सेंचुरी हो। अगर लीप ईयर की सेंचुरी है तो कोई दिक्कत नहीं है फिर, ठीक है। तो लिख लीजिए इसको। यहाँ पर ये कैलेंडर वाला पार्ट है, ये आपका कंप्लीट होता है यहाँ पर। चलिए इसमें हम ये फाइंड करेंगे first day and last day of century, first day and last day of century. तो आगे हेडिंग है first and last day of century. किसी भी सेंचुरी का फर्स्ट और लास्ट डे कैसे पता करते हैं, ये इसकी बात करते हैं, ठीक है। अब इसमें सबसे पहले आ, हम बात करेंगे इसमें फर्स्ट सेंचुरी की। फर्स्ट सेंचुरी ध्यान से देखना, इसमें फर्स्ट सेंचुरी का जो फर्स्ट डे होगा, आ, हम बात कर रहे हैं किसमें, फर्स्ट डे और लास्ट डे के रेस्पेक्ट में, फर्स्ट डे और लास्ट डे के रेस्पेक्ट में। अगर फर्स्ट डे की बात करते हैं तो किसी भी जो फर्स्ट सेंचुरी होगी उसका जो फर्स्ट डे होगा वो कौन सा दिन होगा, एक जनवरी सन फर्स्ट, पहली वाली सन, ठीक है, एक जनवरी पहली सन। और लास्ट डे की अगर हम बात करते हैं तो लास्ट डे कौन सा होगा पहली वाली सेंचुरी का, थर्टी फर्स्ट दिसंबर, और सन कौन सी होगी, हंड्रेड। थर्टी फर्स्ट दिसंबर सन कौन सी होगी, हंड्रेड। अब जब कैलेंडर की स्टार्टिंग हुई थी वो फर्स्ट सेंचुरी से हुई थी, और जो पहला ही दिन था सेंचुरी का वो पहले दिन के रेस्पेक्ट में आपके ऑड डे कितने थे, एक। ऑड डे कितना था, वन, और वन पर कौन सा डे आता है, मंडे। वन पर कौन सा डे आता है, मंडे। तो यहां पर अगर फर्स्ट डे की बात करें तो फर्स्ट डे कौन सा आ जाएगा, मंडे, फर्स्ट सेंचुरी का। समझ में आ गई बात ये। अगर हम लास्ट डे की बात करते हैं तो जो फर्स्ट डे आपका जो फर्स्ट सेंचुरी थी वो कंप्लीट होती है, उसके रेस्पेक्ट में ऑड डे कितने थे, फाइव, फाइव ऑड डे थे फर्स्ट सेंचुरी के रेस्पेक्ट में, ऑड डे फाइव आए थे। और फाइव पर कौन सा डे आएगा, फ्राइडे। तो यहां पर लास्ट डे ऑफ सेंचुरी कौन सा आ जाएगा, फ्राइडे। ये बात सभी के समझ में आ गई।
ऐसा नहीं है कि अपने मन से लिख रहे हैं, जो हमने पढ़ा है उसी के बेसिस पे आपका ये बताया जा रहा है। आ, हमें ये पता था कि पहली सेंचुरी जब कंप्लीट होगी तो ऑड डे आएँगे फाइव, और फाइव डे के रेस्पेक्ट में जो लास्ट डे आ जाएगा वो क्या आएगा? फ्राइडे। तो ये तो थी फर्स्ट सेंचुरी की बात, फर्स्ट और लास्ट डे की। अब बात करते हैं किसकी? सेकंड सेंचुरी की। सेकंड सेंचुरी जो रहेगी उसके अगर हम बात करते हैं फर्स्ट डे की, फर्स्ट डे आपका कौन सा पड़ेगा? तो अगर सुनो ध्यान से, अगर हम फर्स्ट सेंचुरी के लास्ट डे में वन डे ऐड कर देंगे, फर्स्ट सेंचुरी के लास्ट डे में अगर एक दिन ऐड कर देंगे तो सेकंड सेंचुरी का फर्स्ट डे मिल जाएगा। अगर सेकंड सेंचुरी के फर्स्ट डे की बात करेंगे तो ये कौन से, कौन सी डेट होगी? एक जनवरी सन 101, एक जनवरी सन 101। तो यहां पर जो सेकंड सेंचुरी का जो फर्स्ट डे आएगा वो क्या आएगा आपका? सैटरडे। और अगर लास्ट डे की बात करते हैं तो लास्ट डे जब दो सेंचुरी कंप्लीट होती है तो ऑड डे कितने आते हैं? थ्री। और थ्री पर क्या आएगा? वेडनेसडे। थ्री पर क्या आएगा? वेडनेसडे। तो यहां पर आपका क्या आ जाएगा? वेडनेसडे। ठीक है। अब ऐसे ही थर्ड सेंचुरी के रेस्पेक्ट में कैलकुलेशन करेंगे। जब हम बात करते हैं थर्ड सेंचुरी की तो थर्ड सेंचुरी और फोर्थ सेंचुरी, इनको और देख लेते हैं इसके आगे। अगर हम बात कर रहे हैं यहां पर थर्ड सेंचुरी के फर्स्ट डे की, तो सेकंड सेंचुरी के लास्ट डे में वन डे ऐड कर देंगे तो यहां पर क्या आ जाएगा? थर्सडे। ठीक है। और अगर थर्ड सेंचुरी के लास्ट डे की बात कर रहे हैं तो वन ऑड डे पर क्या आ जाएगा? यहां पर मंडे आ जाएगा। ये भी सभी को क्लियर है। फोर्थ सेंचुरी के अगर फर्स्ट डे की बात करेंगे तो क्या आएगा? ट्यूसडे। और अगर फोर्थ सेंचुरी के लास्ट डे की बात करेंगे तो जीरो पर क्या आ जाएगा? संडे आ गया। अब ये चार सेंचुरी हमने कंप्लीट कर ली। जब हम पांचवी सेंचुरी की तरफ गए, फिफ्थ सेंचुरी की तरफ, अब इसका जो फर्स्ट डे था वो संडे में वन ऐड होने पर हमें मिलेगा, और संडे में वन ऐड हुआ तो क्या मिल गया हमें? मंडे। और अगर फर्स्ट डे मंडे आ जाएगा तो लास्ट डे क्या आएगा? फ्राइडे। तो जो ये जो आपका फिफ्थ सेंचुरी है ये किसके सिमिलर है? फर्स्ट वाले के। ठीक है। तो यहां पर जो लास्ट डे आएगा वो क्या आएगा आपका? फ्राइडे। ऐसे ही अगर सिक्स्थ सेंचुरी की बात करेंगे तो वो क्या आएगा आपका? फ्राइडे में वन ऐड होने पर सैटरडे। और लास्ट अगर फर्स्ट डे सैटरडे है तो लास्ट डे क्या आएगा? वेडनेसडे। तो यहां पर आपका क्या आ जाएगा? वेडनेसडे। तो फर्स्ट सेंचुरी है वो फिफ्थ के सिमिलर है, सेकंड है वो सिक्स के है, थर्ड किसके सिमिलर होगी?
सेवेंथ के। फोर किसके सिमिलर होगी? एट्थ के। और इस तरह से ये साइकिल आपका हमेशा आगे रिपीट होता रहेगा। ठीक है? अब ये जो सेंचुरी चल रही है अपनी वाली, जो अभी अभी हम प्रेजेंट में है, ये कौन सी सेंचुरी है? इक्कीसवीं सदी है, ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी। अब ये ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी किसके सिमिलर होगी? फ़र्स्ट वाली सेंचुरी के, क्योंकि इससे पहले जस्ट आपका बीसवीं सेंचुरी निकली है, फोर फोर के मल्टीपल में बीस निकल गया। तो ये ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी का फ़र्स्ट डे कौन सा होगा आपका? ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी का फ़र्स्ट डे मंडे होगा। इसको आप लिख लो, ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी का फ़र्स्ट डे और लास्ट डे। फ़र्स्ट डे क्या होगा? मंडे। और लास्ट डे क्या होगा इसमें? फ्राइडे। अच्छा, ये बता सकते हो कि एटीन्थ सेंचुरी का फ़र्स्ट डे और लास्ट डे क्या होगा? एटीन्थ सेंचुरी का, एटीन्थ सेंचुरी किसके सिमिलर होगी? सेकंड वाले के। और सेकंड वाले का क्या है आपका? सैटरडे। और लास्ट डे क्या है इसका? वेडनेसडे। क्या आप ये बता सकते हो कि नाइनटीन्थ सेंचुरी का फ़र्स्ट और लास्ट डे क्या होगा? तो नाइन्थ वाली जो नाइनटीन सेंचुरी है वो किसके सिमिलर होगी? थर्ड सेंचुरी के। तो थर्ड सेंचुरी का थर्सडे और मंडे, तो इसका जो फ़र्स्ट डे आएगा वो थर्सडे आ जाएगा और लास्ट डे क्या आएगा? मंडे। ये समझ में आ रहा है आपको? अब इस इस पर बेस्ड आखिरी क्वेश्चन है आज का। आखिरी क्वेश्चन ये है, क्या आप ये बता सकते हैं कि जो आपका ह्यूमन जो आपका है, जो आप, हम लोग इंसान हैं, इनकी जो इसकी जब स्टार्टिंग हुई थी तो इसका जो फ़र्स्ट डे कौन सा था? जो जो ह्यूमंस हैं वो जब आए थे तो वहाँ पर जो आपका स्टार्टिंग थी वो किस डे से हुई थी? अच्छा, ह्यूमंस जब आपका जब जब हम लोग एग्जिस्ट कर रहे थे यहाँ पर, जब हमने एग्जिस्ट करना स्टार्ट किया था उस समय कैलेंडर तो थे ही नहीं, कैलेंडर थे नहीं। उसके बाद जब कैलेंडर जब आने स्टार्ट हुए, बने जब कैलेंडर, तो स्टार्टिंग तो कहाँ से हुई? मंडे से हुई होगी।
सर हॉलीडे
तो first day of human century क्या आएगा आपका? Monday. First day of human century क्या आएगा? मंडे। और last day of human century क्या होगा? क्या आपको पता है, क्या आपको ये पता है कि ह्यूमन जो जो आपका ह्यूमन काइंड कब खत्म होने वाला है, कब सदी नष्ट हो जाएगी सारी? नहीं। तो जब पता ही नहीं है कि कब खत्म होने वाले हैं हम लोग, तो लास्ट डे कैसे पता कर पाएँगे? तो लास्ट डे आपका क्या आएगा ये हम नहीं बता सकते। तो यहाँ पर first day of human सेंचुरी। ये मंडे ऐसे बताया क्योंकि कैलेंडर जब डिजाइन हुए तभी से आपका ह्यूमन सेंचुरी का स्टार्ट माना गया। तो आपका ह्यूमन जो नेचर है आपका वो कैलेंडर के बाद से शुरू हुआ, क्योंकि डे तो उससे पहले डिफाइन थे ही नहीं। तो first day of human century क्या आएगा? मंडे, और इसके बाद last day of human century. तो इसका क्या आएगा आपका? Can not be determine, can not be determine, हम फाइंड नहीं कर सकते। चलिए यहाँ पर कैलेंडर वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you so much.